हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सभी। आज हम पढ़ने वाले राजस्थान के प्रमुख युद्ध, इसके साथ ही कुछ फैक्ट्स भी पढ़ते जाएंगे जिससे किसी भी एग्जाम में 100% यहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और साथ ही यदि चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस प्रकार के रोचक वीडियोस आपको मिलते रहे। तो शुरू करते हैं आज के राजस्थान के प्रमुख युद्ध। सबसे पहले तराइन का युद्ध। ये युद्ध पृथ्वीराज चौहान तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच हुआ, जिसमें पहला युद्ध हुआ ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरा युद्ध हुआ है ग्यारह सौ बानवे में। अगर फर्स्ट युद्ध की बात करें तो पृथ्वीराज चौहान विजयी हुए थे और द्वितीय युद्ध की बात करें तो मोहम्मद गोरी विजयी हुए थे। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है। सेकंड की बात करें तो ये है भूताला का युद्ध। क्या है? भूताला का युद्ध। सन जरूर याद रखिए, बारह सौ सत्ताईस में हुआ था और ये हुआ था मेवाड़ के जैत्र सिंह और इल्तुतमिश के मध्य, जिसमें जैत्र सिंह विजय रहता है। फिर देखिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, तीन चार पाँच छः यानी रणथंभौर, चित्तौड़, सिवाना और जालोर, ये चारों ही युद्ध अलाउद्दीन खिलजी है और इन चारों में अलाउद्दीन खिलजी विजय रहता है। ठीक है, तेरह सौ एक, तेरह सौ तीन, तेरह सौ आठ और तेरह सौ ग्यारह। ठीक है, पहला युद्ध रणथंभौर, दूसरा चित्तौड़, तीसरा सिवाना और चौथा जालोर। ठीक है जी, हाँ, रणथंभौर की बात करें तो हमीरदेव चौहान थे, चित्तौड़ की बात करें तो रतन सिंह थे, सिवाना की बात करें तो सातलदेव थे और जालोर की बात करें तो कान्हड़ देव थे। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इन चारों में ही अलाउद्दीन खिलजी के साथ युद्ध लड़ना पड़ा था। ठीक है जी, अब आगे चलते सारंगपुर का युद्ध जो कि चौदह सौ सैंतीस में हुआ था और ये हुआ था महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा और मालवा के जो सुल्तान थे मोहम्मद खिलजी के बीच, और इस युद्ध के विजय में ही विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था जो कि चौदह सौ चालीस के आसपास निर्माण हुआ था। इसके बाद दो महत्वपूर्ण युद्ध, एक खातौली और एक बाड़ी। देखो खातौली वर्तमान में कोटा में है और जो बाड़ी है वो धौलपुर में है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। फिर देखिए ये पंद्रह सौ सत्रह और ये पंद्रह सौ अठारह, ठीक है, और दोनों में ही राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को हराया है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, आगे बात करते हैं अपन बयाना का युद्ध। हाँ, यहाँ एक इम्पोर्टेंट है, बयाना का पुराना नाम क्या है? श्रीपंत है, ये एग्जाम में आया हुआ है। और ये होता है आपके पंद्रह सौ सत्ताईस में सोलह फरवरी को, और इसी के एक महीने बाद सत्रह मार्च को खानवा का युद्ध होता है। ठीक है, बयाना का युद्ध और खानवा का युद्ध दोनों में महाराणा सांगा का, हाँ महाराणा सांगा का युद्ध होता है। और ये जो लिखा हुआ है बयाना का मुगल सूबेदार मेहंदी इडवाजा, और ये कौन था? ये बाबर का ही, हाँ जी बाबर का ही सूबेदार था। तो दोनों युद्ध बाबर के साथ हुए हैं और राणा सांगा के साथ। ठीक है, पहले युद्ध में महाराणा सांगा विजयी होता है और दूसरे में बाबर विजयी रहता है। क्लियर है? हाँ, बारहवें नंबर पे चलते हैं अपन।
बारहवें पे है चित्तौड़ का दूसरा शाखा। देखो आपको बता देता हूँ, चित्तौड़ का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीन शाखे होते हैं। पहला शाखे की बात करें तो 1303, दूसरे शाखे की बात करें तो पंद्रह सौ, यहाँ पर 1534 और 35। कई किताबों में 1534 लिखा होता है, कई में 35, तो मैं 34 35 कहता हूँ। फिर ये भी बात है 1567 और 1568 थर्ड, ठीक है जी। हाँ, ये तीन मेवाड़ के शाखे या चित्तौड़ के शाखे होते हैं, ठीक है। हाँ, पहले शाखे की बात करें, ठीक है, तो जो शासक होता है वो कौन होता है? राणा रतन सिंह। क्या नाम है? रतन सिंह। और जो सेकंड शाखे की बात करें तो कौन होता है? हाँ जी, सेकंड शाखे में होता है विक्रमादित्य। क्या नाम होता है? विक्रमादित्य। हाँ, इंपॉर्टेंट है ये। और थर्ड शाखे में होता है आपका उदय सिंह। क्लियर है? हाँ जी, तो ये तीनों शाखे में शासक होते हैं। अब हम चित्तौड़ के दूसरे शाखे के बारे में बात करते हैं, पंद्रह सौ चौंतीस पैंतीस में होता है और यहाँ पर चित्तौड़ की तरफ से बाघ सिंह नेतृत्व करता है और शासक कौन होता है इस समय? विक्रमादित्य होता है। और जो जौहर करते हैं वो कर्मावती के नेतृत्व में होता है। और इसी में कहते हैं कि कर्मावती ने हुमायूं को, हुमायूं को राखी भेजी थी, ठीक है। फिर चित्तौड़ के तीसरे शाखे की बात करते हैं। चित्तौड़ का तीसरा शाखा पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में होता है और इस पर इस बार इस बार अकबर के सामने जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया होता है और पत्ता की पत्नी फूल कंवर के नेतृत्व में इस बार क्या होता है? जौहर होता है, ठीक है। फिर देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट गिरी सुमेल का युद्ध, ठीक है, गिरी सुमेल का युद्ध, सुमेल गिरी का युद्ध, जैतारण का युद्ध सब कहते हैं। और ये जगह कहाँ पड़ती है? ये पड़ती है पाली में, ठीक है। और 1544 में ये युद्ध होता है शेरशाह सूरी और मालदेव की सेना के मध्य। और यहाँ पर मालदेव की सेना में सेनापति कौन होते हैं? जेता और कूपा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं चौदह नंबर, हल्दी घाटी का युद्ध। देखिए 18 जून 1576 इसका आंसर एग्जाम में माना जाता है। कई बुक्स में 21 जून भी लिखा है, पर जो लास्ट ईयर जो एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं वहाँ 18 जून को राइट किया गया है, ठीक है। और ये महाराणा प्रताप और अकबर की सेना के मध्य होता है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, अकबर की सेना का सेनापति कौन होता है? मान सिंह। और प्रताप की सेना का सेनापति हाकिम खां सूरी। और हम कह सकते हैं हरावल दस्ते के जो प्रमुख थे वो यहाँ पर अकबर की सेना में मान सिंह और प्रताप की सेना में हाकिम खां सूर थे, ठीक है। पंद्रहवें नंबर पे चलते हैं। यहाँ आता है दिवेर का युद्ध। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दिवेर को कहा जाता है मेवाड़ का मैराथन, ठीक है। अक्टूबर पंद्रह सौ बयासी, ठीक है। महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति शेर या सुल्तान खान, वैसे बुक में यही आता है सुल्तान खान, तो आपको याद रखना है दिवेर का युद्ध महाराणा प्रताप और सुल्तान खां के बीच हुआ। और दिवेर के युद्ध को क्या कहा जाता है? मेवाड़ का मैराथन और प्रताप का गौरव प्रतीक। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर देखिए सोलहवां, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गिंगोली का युद्ध 1807 में, और ये जगत सिंह द्वितीय और मान सिंह के मध्य हुआ और कृष्णा कुमारी के विवाह को लेकर ये युद्ध हुआ था। एग्जाम में पूछा हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर हम चलते हैं सत्रह नंबर पे, ये है कुआड़ा का युद्ध जो कि 9 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। ठीक है, तात्या टोपे अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट्स के हाथों पराजित होते हैं इसमें। ठीक है, और कुआड़ा कहाँ पर आया हुआ है? तो कोठारी नदी के किनारे, और कोठारी नदी कहाँ है? भीलवाड़ा। तो याद रखिए कुआड़ा का युद्ध तात्या टोपे और रॉबर्ट की सेना के मध्य हुआ था। अब देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अठारह और उन्नीस, बिठोड़ा का युद्ध और चेलावास का युद्ध दोनों ही जगह पाली जिले में पड़ती है। ठीक है, ये 8 सितंबर को होता है और इसके 10 दिन बाद 18 सितंबर को चेलावास का युद्ध होता है। आप याद रखना पहले बी आता है फिर सी आता है, तो पहले बिठोड़ा का युद्ध है फिर चेलावास का युद्ध है। ठीक है, दोनों में कुशाल सिंह का नेतृत्व होता है और यहाँ पर बिठोड़ा के युद्ध में हीथकोट की सेना के बीच युद्ध होता है और यहाँ पर हीथकोट और अनार सिंह मारे जाते हैं। और चेलावास की बात करें तो यहाँ पर कुशाल सिंह की जो सेना है वो एजीजी पैट्रिक लॉरेंस और मैकमोसन की सेना से युद्ध करती है। और इसी युद्ध की बात कही जाती है कि जो मैकमोसन है उसका गर्दन काट कर अउवे के किले पर लटका दिया जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और एक बात बता देता हूँ, अउवे में ही सुगाली माता का माता की जो मूर्ति थी और इसी को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी मानी जाती है। क्लियर है? हाँ जी। फिर बात करें बीस नंबर की, जाजऊ का युद्ध जो कि 1707 में हुआ था, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये मुअज्जम और जाजम के बीच हुआ था और इस युद्ध में जो सवाई जय सिंह थे उन्होंने आजम का पक्ष लिया था, परंतु जीता फिर भी कौन था? मुअज्जम जीता था। तो याद रखिए। फिर आपके बात करते हैं इक्कीसवां यानी कि पानीपत का युद्ध। अब देखिए पानीपत के भी दो युद्ध हुए हैं, प्रथम और द्वितीय। ठीक है, प्रथम हुआ है 1526 में और द्वितीय जो हुआ है वो हुआ 1556 में। ठीक है जी। हाँ, प्रथम की बात करें तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ जिसमें बाबर जीतता है, और द्वितीय जो 1556 में हुआ वो आपका हुआ है हेमू और अकबर के बीच, हेमू और अकबर के बीच, और इसमें आपका अकबर विजेता रहता है। तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसी प्रकार की वीडियोस आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।